परमपिता परमेश्वर कहते हैं, भवसागर यानी काल लोक से निकलने के लिए भक्ति की शक्ति की आवश्यकता होती है। परमात्मा प्राप्ति के लिए जीवों में सोलह लक्षण अनिवार्य हैं। इन सोलह लक्षणों को सोलह श्रृंगार या सोलह आभूषण कहा जाता है, जिसमें से प्रथम नंबर पर है ज्ञान। मनुष्य को ज्ञान होना अति आवश्यक है। ज्ञानवान मनुष्य ही सब कुछ भली भांति समझ सकता है। दूसरे नंबर पर आता है विवेक। किसी व्यक्ति विशेष को, मनुष्य को विवेकशील होना चाहिए। परमपिता परमेश्वर की प्राप्ति के लिए ज्ञान के साथ विवेकवान मनुष्य होना चाहिए। तीसरा स्थान पे आता है सत्यवचन, सत्य भाषण। परम मनुष्य को चाहिए कि वो हमेशा सत्य वचन बोले। परमात्मा की प्राप्ति के लिए सत्य वचन अनिवार्य है। चार नंबर संतोषी मनुष्य। चौथे नंबर पर है परम संतोष। परमात्मा द्वारा दिए जा रहे फल में आप संतोष करें। पाँचवें नंबर पर है प्रेम भाव। परम मनुष्य को चाहिए कि प्रेम भाव से भक्ति करे और सभी मनुष्य से प्रेम भाव में भाष प्रेम भाषा में बात करे। छठे नंबर पे आता है धीरज। परम मनुष्य को चाहिए कि हर परिस्थिति में धैर्य और धीरज बनाए रखे। आपको सतगुरु ने जो ज्ञान दिया है या आपके किसी गुरु ने जो आपको ज्ञान दिया है, आप धीरज और धैर्य बनाकर उस ओर बढ़ते रहें, फल के लिए जल्दी ना करें। सात नंबर पे है धोखा देना किसी को। परम मनुष्य को चाहिए किसी को भी धोखा ना दे, किसी से दगा ना करे। आठवें नंबर पर है दया का भाव। परम मनुष्य को चाहिए जीव मात्र से दया का भाव हमेशा बना के रखे। नवें नंबर पर आता है क्षमा।
भक्त तथा संत को का आभूषण क्षमा है। शत्रु को भी क्षमा कर देना चाहिए। दसवें नंबर पर है शील का भाव। स्वभाव में शील होना आवश्यक है। ग्यारहवें नंबर पर है भक्ति को निष्काम भाव से करे, संसारिक लाभ प्राप्ति के उद्देश्य से बिल्कुल नहीं। अर्थात कहने का है, आप जो भी कार्य करते हैं व्यक्तिगत जीवन में, सांसारिक जीवन में या फिर परमात्मा की भक्ति में, वो निष्काम भाव से करें, किसी फल की प्राप्ति के उद्देश्य हेतु बिल्कुल ना करें। बारह नंबर पर त्याग की भावना। परम मनुष्य में त्याग की भावना अनिवार्य है। मनुष्य को चाहिए किसी प्रकार के लोभ मोह में बिल्कुल ना फंसे। चौदह नंबर में है वैराग्य। परम मनुष्य को चाहिए संसार से बहुत अधिक मोह माया नहीं रखे। ये संसार नाश्वर है, इस संसार को मृत्यु लोक कहा जाता है। जीवन अस्थायी है, इसलिए परमात्मा के प्रति विशेष लगाव होना मोक्ष प्राप्ति के लिए अति आवश्यक है। चौदह नंबर पर है शांति निज धर्मा। भक्त का विशेष गुण शांति होती है, यह अनिवार्य है। पंद्रह नंबर पर भक्ति कर निज जीव उबरे। भक्ति करना, पंद्रह नंबर पर भक्ति करना यानी भक्ति करके जीवों का कल्याण करें। सोलह नंबर पर है प्रत्येक व्यक्ति के साथ मित्र के समान व्यवहार करना चाहिए। उपरोक्त सोलह गुण भक्त में होना आवश्यक है परमपिता परमेश्वर की प्राप्ति हेतु। विषय विकार का त्याग कर देना चाहिए, तब जाके मनुष्य की भक्ति सफल होती है।